Collegium सिस्टम, ठीक है, Collegium सिस्टम के बारे में बात करते हैं। This is also related to the GS paper 2, governance, polity, constitution से रिलेटेड है। हो जाएगा वो पिछले वाला पार्ट हो जाएगा भाई, हो जाएगा सभी बच्चे से। हाँ ठीक है तेजस्वी, बिल्कुल ठीक है। Collegium सिस्टम पे मैं बात कर रहा हूं, GS paper 2, Indian polity, governance and the constitution, इससे रिलेटेड है। Centre have returned to the Supreme Court collegium recommendation to, अब देखो भारत देश के अंदर जजों के अपॉइंटमेंट कैसे होते हैं Collegium सिस्टम के। अब Collegium सिस्टम जो नाम अपॉइंट दे, दे रहा है ना, जम्मू एंड कश्मीर के हाई कोर्ट का जज अपॉइंट करने के लिए Collegium सिस्टम 4 बार नाम दे चुका है, लेकिन 4 के 4 बार आपका रिजेक्ट कर दिया किसने दोस्तों, सेंट्रल गवर्नमेंट ने, ठीक है। तो इसीलिए ये मुद्दा हाईलाइट हुआ है, इंडियन एक्सप्रेस की न्यूज़ है, ठीक है। इससे संबंधित अभी छोटी सी न्यूज़ थी कि चौथी बार Collegium सिस्टम ने जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में एक, जम्मू एंड कश्मीर में यहाँ पे हाई कोर्ट के लॉयर हैं, उनको वो जज बनाना चाहते हैं, जज के उस लेवल पे एलिवेट करना चाहते हैं, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, उस पर मना कर दिया है, ठीक है। उन्होंने मना कर दिया कि हम उसको एलिवेट नहीं करेंगे। तो मुद्दा ये है कि बार बार Collegium सिस्टम की रिकमेंडेशन को सरकार क्या कर रही है, मना कर रही है, ठीक है, सरकार उसको खारिज कर रही है, ठीक है, वो बात हम करेंगे। तो इससे हमारे जो संवैधानिक मुद्दे हैं उनके ऊपर मैं प्रकाश डालना चाहूंगा, ठीक है। मुद्दा क्या है दोस्तों, मुद्दा यही है जैसा मैंने आपको बताया दोस्तों, Supreme Court have returned the sorry Center have returned the Supreme Court Collegium recommendation to appoint Advocate Moksha, uh, Moksha Khajuri, uh, Moksha Khajuria Kazmi as the judge of the Jammu and Kashmir High Court. तो केंद्र सरकार ने अधिवक्ता मोक्ष खजूरिया काजमी को जम्मू एंड कश्मीर उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त करने की जो सुप्रीम कोर्ट Collegium की सिफारिश थी उसको खारिज कर दिया है, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट के Collegium ने कहा था इसको बना दो खजूरिया साहब को, बट उन्होंने क्या कर दिया, मना कर दिया। This is the fourth such incident, ये चौथी बार हो रहा है कि Collegium सिस्टम कोई नाम रिकमेंड कर रहा है केंद्र सरकार को और केंद्र सरकार उस पर अपनी असहमति जता देती है। अब चलो बात करते हैं सर वास्तव में कि जजों का अपॉइंटमेंट होता कैसे है, ठीक है। संविधान के अंदर में एक प्रॉपर प्रोसेस दी हुई है, आर्टिकल 217 के अंदर में प्रावधान है। हमारे संविधान में आर्टिकल 217 जो है कॉन्स्टिट्यूशन का, वो बताता है कि किस प्रकार से जजों का अपॉइंटमेंट करना है। ये क्या कहता है दोस्तों, ये कहता है कि जज जो होते हैं ना हाई कोर्ट के, उनको राष्ट्रपति के द्वारा क्या किया जाएगा अपॉइंट। जजों का नियुक्ति जो है राज्य के अंदर में, सो हाई कोर्ट के अंदर में, वो कौन करेगा, राष्ट्रपति। सुप्रीम कोर्ट के जजों की भी अपॉइंटमेंट कौन करता है, राष्ट्रपति ही करता है दोस्तों। बट ये भी लिखा है, ये तो बोला, लेकिन इसमें देखो एक बात और ऐड कर दी संविधान के आर्टिकल 217 में, in consultation with the chief justice of India. अब ये जो कंसल्टेशन वर्ड है ना, इसने बीज बो दिए सारे के सारे।
जितना आपको आसान लग रहा है ना, कंसल्टेशन का मतलब आपको क्या लग रहा है कि सलाह मशवरा करना। मैं आपसे पूछ लूंगी बताओ यार वो एक क्लास करते हैं किस टाइम करते हैं, तो दैट इज नॉर्मल। आप मुझे सलाह दोगी सर ऐसे ऐसे कर लेते हैं, सो दैट जस्ट क्या वो क्या होगा दोस्तों, ठीक है बताओ क्या होगा, आप मुझे बताइए दोस्तों। कंसल्टेशन का मतलब है विचार विमर्श करना, आपने मेरे से बात की, मैंने आपसे बात कर ली, बात खत्म। लेकिन ये इतना आसान मतलब इस कंसल्टेशन के ऊपर भी विवाद होता है और सुप्रीम कोर्ट में विवाद गया तो इस पे तीन जजमेंट आती है जिनको हम जजेस केस के नाम से जानते हैं, और उन्हीं जजेस केस से हमारे कोलिजियम सिस्टम की उत्पत्ति होती है। कोलिजियम सिस्टम कहीं सुप्रीम कोर्ट उसमें लिखा थोड़ी ना है, संविधान में थोड़ी ना लिखा है, या पार्लियामेंट ने कोई कानून बना के कोलिजियम सिस्टम थोड़ी ना बनाया है, ये सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट से इवॉल्व हुआ है। अब जजमेंट से क्यों इवॉल्व हुआ? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में केस गए, किससे संबंधित, ये जो बात आपने लिख दी ना यहां से, इससे संबंधित संविधान में लिख दिया कि राष्ट्रपति जजों की नियुक्ति करेगा और किसकी सलाह से होगा ये काम, ये सलाह होगा जो आपका चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया उसकी सलाह से, कंसल्टेशन से। नाउ दिस कंसल्टेशन के ऊपर में ना सीन फंस गए भाई, मुद्दा गया सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट ने तीन बार ये केस गया, सुप्रीम कोर्ट ने तीनों बार अलग अलग जजमेंट दी जिनको हम जजेस केस के नाम से जानते हैं, वही मैं आपको बताऊंगा, और उसी से कोलिजियम सिस्टम हमारा इवॉल्व होता है। In the case of appointment of the judges other than the Chief Justice, the Chief Justice of High Court is consulted. जब राज्य के अंदर मैं बात कर रहा हूं, हाई कोर्ट के जजों की मैं बात कर रहा हूं, तो ये कह रहा है कि जब हाई कोर्ट के जजों की आप नियुक्ति करोगे ना, चीफ जस्टिस को हटा दो, जब बाकी जजों की आप नियुक्ति करते हो तो आप कंसल्ट करोगे किससे, Chief Justice of High Court से। पहले एक बार बेचारे चीफ जस्टिस से पूछ लोगे हाई कोर्ट वाले से कि बता वास्तव में जो Chief Justice of High Court है ना, मुद्दा वैसे प्रोसेस क्या होता है मैं आपको बताता हूं। जो हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस है अपने दो जजों के साथ मिलेगा, हाई कोर्ट के दो जज हैं उनके साथ मिलके वो कुछ नाम सेलेक्ट करेगा, वो नाम देगा वो किसको, लॉ मिनिस्ट्री को, ठीक है, सॉरी वो नाम देगा वो चीफ मिनिस्टर को। मान के चलो हरियाणा की मैं बात करता हूं तो हरियाणा यानी कि जो चंडीगढ़ हाई कोर्ट है उसका चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया अगर किसी जज को नियुक्त करना है, उसको जज बनाना है, तो वो नाम क्या करेगा, खुद Chief Justice of High Court दो जजों के साथ मिलके नाम रिकमेंड करेगा चीफ मिनिस्टर को, उस स्टेट के चीफ मिनिस्टर को। चीफ मिनिस्टर उस नाम को लेके जाएगा गवर्नर के पास, गवर्नर से कहेगा ले केंद्र सरकार को भेज दियो। फिर वो नाम जाएंगे किसके पास, कोलिजियम सिस्टम के पास। कोलिजियम सिस्टम में यहां सुप्रीम कोर्ट का कोलिजियम है ये, कोलिजियम सिस्टम में सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और चार सीनियर मोस्ट जज होते हैं, हाई कोर्ट के लिए दो सीनियर मोस्ट जज होते हैं। अब फिर वो डिसाइड करेगा कि जो जजेस का नाम हाई कोर्ट के से वहां पे भेजा गया है उसको एलिवेट करना है कि नहीं करना।
फिर सुप्रीम कोर्ट भी अपनी वो किसको भेजता है, लॉ मिनिस्ट्री को। लॉ मिनिस्ट्री भेजती है फिर से कैबिनेट को। कैबिनेट अगर पास कर देता है तो जाता है राष्ट्रपति के पास, राष्ट्रपति उस पर मोहर लगा देता है। इस प्रकार से होता है, ठीक है। तो ये प्रोसेस चलता है पूरा। वास्तव में जो कंसल्टेशन प्रोसेस है कैसे काम करती है, मैंने बताया हाई कोर्ट का जज जो है, है ना, हाई कोर्ट जजेस आर रिकमेंडेड बाय the collegium system, और इस Collegium सिस्टम में एक हमारा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और दो सुप्रीम कोर्ट के जो सीनियर मोस्ट जज हैं वो होते हैं। The proposal however is initiated. अभी शुरू कहां से होता है मैंने बताया आपको, जिस हाई कोर्ट के जजों की नियुक्ति होनी है उस हाई कोर्ट का जो चीफ जस्टिस होगा अपने दो सीनियर मोस्ट कोलीग के साथ मिलेगा, बात करेगा, उनसे डिसाइड करेगा कि चलो बताओ किसको जज बना दे। वो मामला जाएगा ऊपर, ठीक है, वो मामला जिसको सेलेक्ट करके वो देगा चीफ मिनिस्टर को, चीफ मिनिस्ट्री प्रपोजल दे देगा गवर्नर को, ले भेज दियो आगे, और फिर बाद में ये डिसाइड किया जाएगा किसके द्वारा, Collegium के द्वारा, कि इसको वास्तव में ये Collegium सुप्रीम कोर्ट वाला है, chief justice of India plus two senior most जज, अगर हाई कोर्ट की बात है तो। लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट की बात होती है तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के साथ में या दो की जगह चार जज हो जाते हैं। अब ये जो Collegium सिस्टम है ये इवॉल्व कैसे हुआ? देखो यार, Collegium सिस्टम आपका जजों के अपॉइंटमेंट में और जजों का जब भी ट्रांसफर होता है तो यहां पर हम इसका नाम सुनते हैं। अब ये कोई ऐसा एक्ट नहीं है कि ये संविधान में, संविधान में था, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में था या पार्लियामेंट के कानून के द्वारा आया, नहीं, ये तो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट के द्वारा इवॉल्व हुआ है, ठीक है। ये जो है सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट के द्वारा इवॉल्व हुआ है। सुप्रीम कोर्ट ने अलग-अलग जजमेंट दी है और उन जजमेंट्स को हम यहाँ पे जजेस केस कहते हैं। जैसे पहला जज केस 1981 में हुआ। 1981 में पहली बार इस बात पे सवाल उठा कि जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस और जो हाई कोर्ट के जजेस की जो प्रोसेस अपॉइंटमेंट लिखी है संविधान के अंदर, उसमें लिखा है कि द जजेस are appointed by the president with the consultation of the chief justice of India. तो ये जो कंसल्टेशन है इसका मतलब क्या होगा भाई? सलाह है ना, मैं सलाह दूंगा, अब सलाह तुम मानो या ना मानो, मैं तुम्हें कहूंगा पढ़ लो, मैं तुम्हें कहता हूं आंसर लिख लो, अब तुम लिखो ना लिखो तुम्हारी मर्जी है ना, बाध्य थोड़ी ना मेरी सलाह तुम पे, भाई बाध्य थोड़ी ना है। आप कहोगे सर लिखें लिखें, नहीं तो नहीं लिखें, आप बताओ क्या कर लोगे हमारा। फिर मैं क्या कहूंगा, मत लिखो। अब तुम जब सलाह मानने के लिए बाध्य नहीं हो तो मैं सलाह देने के लिए बाध्य नहीं हूं। मैं कल को सलाह के लिए मना कर दूंगा, मैं कहूंगा भाई मैं करता ही नहीं, मैं दूंगा ही नहीं आंसर यहां, मैं क्वेश्चन तुम्हें दूंगा ही नहीं, मतलब आप समझ रहे हो। इसी बात पे विवाद हुआ कि जो ये सलाह दी जाएगी क्या ये मान्य होगी या नहीं होगी, क्या ये सलाह राष्ट्रपति को माननी होगी, कंसल्टेशन मींस कंकरेंस और नॉट, इस बात पे विवाद हुआ, सुप्रीम कोर्ट में मामला गया। पहली बार 1981 के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि consultation does not mean concurrence. बोला कि जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की जो एडवाइस है ना वो राष्ट्रपति पर बाध्य नहीं होगी। Consultation does not mean concurrence, consultation का मतलब सहमति नहीं होगी। ये विचार विमर्श हो रहा है, ठीक है, परामर्श का मतलब सहमति नहीं होगी, राष्ट्रपति सिर्फ परामर्श ले रहा है।
लेकिन बाद में सुप्रीम कोर्ट को अपनी गलती का एहसास हुआ। उन्नीस सौ तिरानवे के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने अपनी इस गलती को ठीक किया, करेक्ट किया। सेकंड जज केस में सुप्रीम कोर्ट ने यहां कहा कंसल्टेशन रियली मीन कंकरेंस। कह रहा मेरे से गलती हो गई, सुप्रीम कोर्ट ने बोला पहले जज केस में गलती होगी, माफी, कंकरेंस, कंसल्टेशन मीन कंकरेंस। भैया अगर सलाह ले ली ना तो माननी पड़ेगी, कंसल्टेशन का मतलब है कंकरेंस, माननी पड़ेगी, ठीक है, ये बात यहां बोली गई। उसके बाद में मामला आगे गया। अब इसने ये भी कह दिया कि सुनो सलाह तो माननी पड़ेगी, लेकिन जब हम सलाह की बात करते हैं ना तो आप सिर्फ एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की सलाह नहीं लोगे, आपको उसमें प्लूरिटी ऑफ जजेस होने चाहिए उसमें, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के अलावा भी उसमें और जजेस होने चाहिए। तो इसमें बोला गया कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के साथ साथ दो जज होने चाहिए, ठीक है, दो जजेस होने चाहिए और इनसे मिलकर बनेगा हमारा कोलिजियम सिस्टम। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट को फिर से गलती का एहसास हुआ उन्नीस सौ अट्ठानवे में, 1998 में फिर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं गलती हो गई, कंकरेंस, कंसल्टेशन मीन कंकरेंस, सलाह का मतलब सहमति तो है ही है, लेकिन अब मैं कह रहा हूं कि सीजीआई के साथ साथ आप चार सीनियर मोस्ट जजों से बात करोगे तब जाके आपका क्या बनेगा, कोलिजियम सिस्टम बनेगा, ठीक है। तो ये उन्नीस सौ अट्ठानवे में फाइनली ये कोलिजियम सिस्टम आ गया और 1998 से लेकर ये काम करता रहा 2014 तक। 2014 में हमारे यहां पे दूसरी सरकार आती है, एनडी गवर्नमेंट, और ये एनडीए गवर्नमेंट संविधान के अंदर में संशोधन करती है, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट रखती है, शायद नाइन्टी सेवेंथ है, शायद सत्तानवेवां संवैधानिक संशोधन रखती है, और इसके माध्यम से ये ये बिल पास भी हो जाता है और नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन ये लागू हो जाता है, एनजेएसी। इसमें था कि अब तक जजों का नियुक्ति हो रहा है किससे, आपका आपका अभी तक जजों की नियुक्ति हो रही है नेशनल जुडिशियल इससे कॉलेजियम सिस्टम से, बट इसने कहा कि इसमें कुछ गड़बड़ है, गलतियां हैं, तो अब के बाद जो जजों की नियुक्ति होगी वो किससे होगी, एनजेएसी से, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन के अनुसार होगी, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया, बाद में सुप्रीम कोर्ट ने उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी चेक की तो सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि this is against the independence independent power of the Supreme Court, Supreme Court की जो इंडिपेंडेंट फंक्शनैलिटी उसके अगेंस्ट है। ये बोलने लगे, सरकार बोलने लगी कि भैया सुप्रीम कोर्ट में ऐसा होता है, जज में ना वो आपस में ऐसे करने लगते हैं, चाचा के बुआ भतीजा फूफा सब कोई जज बना दिया, परिवार में से ही सारे जज बन रहे हैं, एक कोई जज है ना तो उसके आसपास में सभी जज बन जाते हैं, तो वो हटाने के लिए ऐसा किया जा रहा है, ट्रांसपेरेंट प्रोसेस हो। लेकिन सुप्रीम कोर्ट बोला कि नहीं यार, एनजेसीए से ना मेरी ऑटोनॉमी हैम्पर हो रही है, मेरी ऑटोनॉमी खत्म हो रही है, तो इसकी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी चेक की गई तो सुप्रीम कोर्ट ने इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया कि ये गैर संवैधानिक है और इसको खारिज कर दिया। अब मुद्दा यह है कि ना तो सरकार किसको मानती है, कोलिजियम सिस्टम को, और ना सुप्रीम कोर्ट एनजेएसी को मानता है। तो एक टेम्पररी सॉल्यूशन किया हुआ है जिसको हम नाम देते हैं एमओपी, मेमोरेंडम ऑफ प्रोसीजर।
अभी जो सुप्रीम कोर्ट के जजों का नियुक्ति होता है, ट्रांसफर होता है, वो एमओपी के अनुसार होता है, मेमोरेंडम ऑफ प्रोसीजर के तहत में होता है, ठीक है, समझ में आ रही बात। अब रिलेटेड सर्च में प्यारे बच्चों आपको क्या करना है, रिलेटेड सर्च में आपको लक्ष्मीकांत की किताब में ना हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट नामक दो चैप्टर दिए हुए हैं, इनको लपेट दो बस, बहुत आसान है पता है। आप एक पढ़ लो, सुप्रीम कोर्ट पढ़ लो, ठीक है, मेरे मैथमेटिकल फॉर्मूला से ही अपने आप हो जाता है, ठीक है, मैं आपको बताऊंगा, मेरे फार्मूले बताऊंगा, ये पढ़ लो ये अपने आप खत्म हो जाता है। हाई कोर्ट पढ़ लिया, सुप्रीम कोर्ट पढ़ लिया, हाई कोर्ट पढ़ने की जरूरत नहीं है, राष्ट्रपति पढ़ लिया, गवर्नर पढ़ने की जरूरत नहीं है, पीएम पढ़ लिया, सीएम पढ़ने की जरूरत नहीं होती, ठीक है, आपने पार्लियामेंट पढ़ लिया, स्टेट लेजिस्लेचर पढ़ने की जरूरत नहीं होती, ठीक है, फॉर्मूला लगता है बस उसके अंदर में। मेमोरेंडम ऑफ प्रोसीजर जो मैंने बात की, एमओपी ये क्या है, सॉरी मैं जो सत्तानवे बोल रहा था वो 99 है, I am sorry यार, नाइनटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2014 ये क्या है, और इसी को हम फोर्थ जज केस भी कहते हैं, जिसके अंदर में इस अमेंडमेंट को सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोल दिया, वो बोल दिया कि this is unconstitutional, उसको हम फोर्थ जज केस के नाम से भी रेफर कर देते हैं कई बार, ठीक है। तो ये चार चीजें आपको रिलेटेड सर्च में काम करनी है। अब मैं बात करता हूं प्रीलिम्स के हिसाब से क्या इंपॉर्टेंट है। अपॉइंटमेंट कैसे होता है जजेस का, सीधा पूछेगा आपसे, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजों का नियुक्ति कैसे होता है, ये मेमोरेंडम ऑफ प्रोसीजर क्या है, national judicial appointment commission NJAC क्या है, इसके बारे में बताइए। तो ये सारी चीजें दोस्तों आपसे पूछी जा सकती है, ठीक है, ये आपसे पूछी जा सकती है। Are you getting my point और नॉट, समझ रहे हो मेरी बात को? ये सब आपको प्रीलिम स्पेसिफिक के अंदर एक कॉपी बना लो, रिलेटेड सर्च का एक कॉपी बना लो अलग से। अगर UPSC कर रहे हो ना तो इस काम को करो, नहीं तो मेरी तरफ से तुम UPSC नहीं, तुम हवाबाजी कर रहे हो। अगर वास्तव में UPSC कर रहे हो, this is the way, आपको जो पढ़ना पड़ेगा। ऑब्वियस बात है समय लगेगा भाई, जो नए बच्चे हैं उनको तो और समय लगेगा, शुरुआत करोगे आप समय लगेगा, but this is the only way जिससे आप UPSC की तैयारी करोगे, ठीक है, कर लोगे, हो जाएगा। चलिए तो ओके की रिपोर्ट लिख दो कमेंट बॉक्स में, और सारे बच्चे जिन्होंने लाइक कर दिया बहुत बहुत धन्यवाद, और जिन्होंने नहीं किया उनसे एक बार पुनः प्रार्थना है, ठीक है, कि आप कृपया करके वीडियो को लाइक जरूर कर दें, ठीक है, जरूर लाइक कर दें, और जो नए बच्चे हैं चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है। अब मैं बात करता हूं मेंस स्पेसिफिक, मेंस के लिए सवाल मैंने क्या पूछना है, मेंस के लिए मैं बता देता हूं। Discuss the Supreme Court judgment and constitutional validity of 99th Constitutional Amendment Act 2014। ये जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है उसको डिस्कस करना है, ठीक है, और आपको कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी के बारे में बात करना है। नाइन्टी नाइन्थ जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट था ये संवैधानिक रूप से कहां तक वैलिड है, संविधान के अंतर्गत आता है या नहीं आता, इसको बात को आपको चर्चा में लाना। तो मेन स्पेसिफिक है, ठीक है, ये चौथा सवाल है आज का, this is the fourth question, ये चौथा सवाल है आज का जो आपको क्या करना है प्यारे बच्चों, डिस्कस करना है। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा जल्दी बताएंगे।
जल्दी बता दो भाई। सिंघम की Chingam? Chingam sir, sorry Chingam sir, वो आता नहीं मोटू पतलू में, वो ऐसे ही तो बोलता है। मेरे को याद आ गया जब मैं मेरे चाचा का लड़का था वो देखता रहता था चिंगम सर, ऐसे ऐसे चलता रहता था मामला। दो तीन मैंने देखे हैं छोटा भीम, ये मतलब उसके साथ साथ बैठे रहते देख लेते थे। वो भी फिर मेरे वाले आइटम देखता था, जैसे मैं देखता था W W E, Roman Reign, choke slam, तो उस टाइम पे मैं देखता था, ठीक है, समर स्लैम, तो वो भी देखा करता, ठीक है, सारे नाम याद हो गए थे उसको, लगा भी दिया करता वो, कहीं का चोक स्लैम लगा दिया करता। ऐसे ही अपने जो मेरा दूसरा चाचा उसके लड़के के, उसने रोमन रेंज वाला स्पीयर लगा दिया, बराबर में कुआँ था, कुएँ में गिर गए दोनों, कुआँ ज़्यादा गहरा नहीं था, मतलब छोटा ही था, उसको हमने ढक दिया था रेत वेत डाल के ना, तो ज़्यादा गहरा नहीं था, बट उस पर उसने चोक वो मार दिया, स्पीयर मार दिया। तो ऐसे नकारात्मक इफेक्ट भी आ सकते हैं कई बार। एंड साथ ही साथ में दोस्तों देखो, मेरे साथ जुड़ के आप प्लस कोर्स भी कर सकते हो। प्लस कोर्स करने के लिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, ये जीएस का प्लस कोर्स है, तो यहाँ पर आप प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन जो है आप यहाँ पे ले सकते हो दोस्तों, प्यारे बच्चों। ये आपके सब्सक्रिप्शन का प्राइस है छः महीने, एक साल, दो साल, तीन साल, ठीक है। ये इधर है आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन है, एक साल, दो साल और तीन साल का ले सकते हो। कोड आपका क्या रहेगा, सुमित टेन। तो ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, पीडीएफ यहाँ दे दूंगा मैं, साथ साथ ये अपना कोड है, ठीक है, इसको यूज करना है to get the ten percent off Unacademy. I hope you like the session, you enjoy the session. So guys please like the video, share it and subscribe the channel. Thank you very much, take care, bye bye, जय हिंद, लव you guys.